हेलो बच्चों, hello, welcome to Doubtnut. Doubtnut पर आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बढ़िया से अच्छे से अपने NEET 2024 की तैयारी में लगे हुए हैं। ओके, तो आ जाइए जी, आ जाइए। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, कैसे हो बच्चों? हेलो जी, हेलो हेलो, सबकी क्लास चल रही है भैया, आ जाइए जी, आ जाइए। Good afternoon Abodh Sharma ji, hello Fatima ji, Rahul, Prabhas, Sana, Sonu Pandey, good afternoon. कैसे हो बच्चों? आप सभी बच्चे फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लें और जिन बच्चों ने NEET 2023 का एग्जाम दिया था उनसे रिलेटेड भी मैं आज बात करने वाला हूं और अच्छे से आज वापस से नए सिरे से हम पढ़ाई करने वाले हैं NEET 2024 की। तो गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून यार, कैसे हो सब बच्चे? फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लें। अपने जितने भी ग्रुप्स हैं बाकी बच्चों को बुला लो कि हाँ भैया जी फाइनली वापस से सर यूट्यूब पे भी क्लास लेकर आओ ना, यूट्यूब पे भी क्लास लेकर आओ ना, स्टार्ट हो चुकी है अब। ओके, तो गुड आफ्टरनून यार, गुड आफ्टरनून, सब एकदम बढ़िया, एकदम खैरियत। हेलो हेलो हेलो, ट्वेल्थ का हूँ, ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। हाँ जी बेटा, हाँ जी अंजलि जी, ओके, मुक्ति, हाँ हाँ, आरंभ वाले में भी, आरंभ में तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे बेटा। ये क्लासेस देखो, आरंभ में तो जो चल रहा है उनका चल ही रहा है, उसमें तो आपको कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, उन बच्चों को घबराने की, डिस्टर्ब होने की जरूरत नहीं है। ओके, तो आप अच्छे से ऑलरेडी सही जगह है, तो आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून। हाँ जी, हाँ जी बेटा, हाँ जी Samar, okay, very good, okay. तो यार आज हम क्या करने वाले हैं, क्या क्या चीजें हैं जो आज हम देखने वाले हैं, हर एक बात को अच्छे से समझेंगे, अच्छे से क्लियर करेंगे। तो आज मैंने लिया है बेटा आपका ट्वेल्थ का एक चैप्टर जिसका नाम है विलयन। ओके, यह चैप्टर ही आपने क्यों लिया सर? सर सबसे पहला चैप्टर तो ठोस अवस्था आता है। तो बेटा ठोस अवस्था अगर हम बात करें एज पर न्यू एनसीईआरटी, आपके एनसीईआरटी सिलेबस से हटा दिया है, तो अपन उसको अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। पहले अपन पढ़ेंगे जो हमारा ट्वेल्थ का पहला इंपॉर्टेंट चैप्टर है विलयन, उसको हम आज स्टार्ट करेंगे। और आज का है अपना पहला लेक्चर। तो पहला लेक्चर हमारा रहने वाला है बिल्कुल बेसिक, और विलयन वाले चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें थोड़ा बहुत जान लेना चाहिए कि मोल क्या होता है और इस विलयन वाले चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे। थोड़ा सा सर आप हमें अच्छे से बताओ ताकि हम समझ सके इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस क्या है, क्या क्या चीजें हैं जो हमें पहले से आनी चाहिए ताकि हम इस चैप्टर को बढ़िया से बढ़िया कवर कर सकें।
तो हेलो जी, hello, good afternoon, good afternoon. तो बच्चों यहां पर आज हम इस चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं, विलयन वाले चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं। उससे पहले मैं दो खास बातें आपको यहां पे समझाना चाहूंगा कि यार एक तो मोल के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए। केमिस्ट्री में अगर जिस बच्चे को मोल आता है उसके बहुत अच्छे मोल होंगे, और जिसको अगर मोल नहीं आता उसके कोई मोल नहीं है बेटा केमिस्ट्री में। गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून। आंसर आ गई है बेटा, बिल्कुल। हाँ जी, जो बच्चे NEET 2023 का एग्जाम दिए थे बेटा, तो आपको पता होगा कि आपके मेल एड्रेस पर एनटीए वालों ने क्या भेजी है, स्कैंड कॉपी भेजी है। किसकी? आपकी ओएमआर शीट की। क्यों भेजी है? ताकि आप जो एनटीए वाली NEET की आंसर की है उसके साथ मैच कर सको। ओके, वो भी आ चुकी है, आप एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हो। ओके, उसके लिए आपका एप्लीकेशन नंबर लगेगा और डेट ऑफ बर्थ लगेगी, और जो भी आपको उसमें फिल किया था वो सारी चीजें उसमें रिक्वायर्ड रहेगी, वो आपको भरना है। आप एनटीए की आंसर की से और अपनी आंसर की से मैच कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं मेरा आंसर सही है, उनका आंसर गलत है, तो आप चैलेंज भी कर सकते हो। एक क्वेश्चन के दो सौ रुपए चार्ज लगेंगे। ओके, हाँ जी, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आई होप आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है। अगर किसी को लगता है कि यार मेरे को लगता है कि इस क्वेश्चन में मेरे को डाउट है, आप चैलेंज कर सकते हो। और अभी क्लास से जस्ट पहले ही, थोड़ी देर पहले मुझे इंफॉर्मेशन पता चली तो मैंने इसके बारे में बताया भी है। ओके, और फिर हम भी देखेंगे क्या आंसर की आई है, फिर उससे मैच करेंगे, और अगर हमें लगता है कि किसी क्वेश्चन में डाउट है तो हम खुद आपकी तरफ से चैलेंज करेंगे। ओके, तो आप चैलेंज करो, उससे बढ़िया हम अपनी तरफ से आपके लिए चैलेंज करेंगे कि ये आंसर हमारा सही होना चाहिए। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मोल और सांद्रता वाले पद पर हम बात कर रहे थे। हाँ जी बिल्कुल बेटा, बिल्कुल ये क्लासेस चलेगी, अच्छे से चलेगी। ओके ऋषभ, अब आगे। हाँ जी, तो यार बात करें, अब पढ़ाई पर आते हैं, सब बच्चे पढ़ाई पर आओ अच्छे से। हाँ जी बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं अपन ब्लॉगर साहब, टेंशन ना लो। ओके, तो यार विलयन वाले चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, क्या-क्या चीजें हैं, सारी चीजें हम यहां पर देख लेते हैं एक बार। तो विलयन वाला चैप्टर अगर हम बात करें फिजिकल केमिस्ट्री में आता है, हमारे केमिस्ट्री वाले पार्ट के अंदर। ओके, तो इस चैप्टर के अंदर बोर्ड्स के अंदर इसका क्या वेटेज है, खासकर बात करेंगे हम तो NEET के बारे में। तो यार विलयन वाला चैप्टर ऐसा है जिससे हर साल NEET के एग्जाम में, NEET के एग्जाम में कम से कम दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं।
ओके, दो क्वेश्चन आते हैं और इस चैप्टर से आए हुए सभी क्वेश्चन कैसे होते हैं? बिल्कुल इजी होते हैं। मैं इजी क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि सिर्फ फॉर्मूला पुट करना है, आंसर आएगा। बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं बेटा इस चैप्टर से। ओके, और इस बार क्वेश्चन आया था हेनरी के नियम से, बहुत ही सिंपल टॉपिक से क्वेश्चन आया था, आप अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते थे, सारी चीजों को क्लियर चुटकियों में कर सकते थे। ओके, हाँ जी बेटा, जो पेड़ वाले पागल गेमर बेटा, इसमें ऐसा कुछ आपको सोचने की जरूरत नहीं है, आप बेकार ही टेंशन ले रहे हो, टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ओवर थिंकिंग हमारे दिमाग को थोड़ा खराब करती है बस, और कुछ नहीं है। ओके, आप वहां बहुत सही जगह हो जहां पर आप हो। ये बाकी बच्चों के लिए जो हम एक्स्ट्रा कर सकते हैं वो हमारी तरफ से एफर्ट है, बाकी आपके लिए तो हम बेस्ट से बेस्ट कर ही रहे हैं। ओके, हाँ जी, अब बात करते हैं इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है सर। तो आइए यहां पर हम बात करें कंटेंट। सर कोई भी चैप्टर पढ़ाओ तो पहले ये जरूर बताया करो सर उसमें पढ़ाओगे क्या क्या हम, ताकि हम पहले से पढ़ के रख ले, हम पहले से पढ़कर आए। ओके, तो यार बच्चों यहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक लेवल। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मोल, थोड़ा बेसिक आइडिया यहां पर लेंगे इस चैप्टर में। हाँ हिंदी में बोलूंगा, हिंदी में बोलूंगा, टेंशन मत ले। दूसरी बात, इस चैप्टर में आपको क्या और चीज देखने को मिलेगी, सांद्रताएं, अलग-अलग सांद्रताओं के बारे में आपको समझने को मिलेगा। जैसे मोलरता क्या होता है, नॉर्मलता क्या होता है, इनके बारे में मोललता क्या होता है, प्रतिशतता कैसे निकालते हैं, भार बटे भार प्रतिशतता, आयतन बटे आयतन प्रतिशतता, भार बटे आयतन प्रतिशतता, विलयन की सामर्थ्य क्या होती है, ये सारी चीजें अपन यहीं पर पढ़ेंगे। जो आपने देखी होगी कि यार इसको हल कैसे करते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है, सब यहां पर हम देखेंगे बेटा। इसके बाद विलयन वाला चैप्टर है, तो विलयन में तो कोई चीज हम घोलेंगे ना, तो विलेयता, विलेयता क्या शब्द होता है और विलेयता से संबंधित क्या-क्या नियम आते हैं उनके बारे में हम यहां पर डिस्कस करेंगे। जैसे कि हेनरी का नियम, हेनरी का नियम, उनके बारे में यहां पर बातें चलेगी अच्छे से। ओके, हेनरी साहब पर अभी NEET 2023 में क्वेश्चन आया है, NEET 2023 में, NEET 2023 के एग्जाम में, हाँ जी क्वेश्चन आया था हेनरी के नियम से। हाँ जी बेटा रागिनी जी। और अगर हम बात करें इसके बाद आपको इसमें पढ़ना होता है वाष्प दाब। वाष्प दाब, जैसे कि अगर हम बात करें पेट्रोल वाष्पशील होता है, तो वाष्पशील होता है तो उसकी वाष्प बनती है। और अगर मान लो पेट्रोल जैसे कि गाड़ी की टंकी के अंदर है, तो गर्मियों के टाइम पर बोलते हैं ना कि पेट्रोल एकदम फुल टंकी मत करवाओ, मतलब फिर बहुत ज्यादा उसके अंदर जो उसकी वाष्प बनने लगती है, ज्यादा इधर उधर टकरावट होती है, टकरावट होने से कोलिजन ज्यादा, कोलिजन ज्यादा होगा तो ऊर्जा ज्यादा, तो थोड़ा गर्मियों में आग पकड़ने के चांस ज्यादा होते हैं, बोलते हैं ना, ठीक है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि पेट्रोल वाष्पशील होता है तो उसकी वाष्प बनती है और वो वाष्प क्या करती है, उस द्रव की सतह पर दाब लगाती है, तो वाष्प दाब, तो वो वाला पार्ट हमें यहां पर पढ़ना है। और वाष्प दाब से रिलेटेड एक सिद्धांत, एक नियम आता है राउल्ट साहब का, तो वो राउल्ट साहब का नियम क्या बोलता है उसको समझना है। ये कुछ बेसिक बेसिक चीजें जो यहां पर अगर आप समझोगे तो आप इनको डेली लाइफ से भी रिलेट कर पाओगे। और उसके बाद यहां पर अगला आता है अणुसंख्यक गुणधर्म, अणुसंख्यक गुणधर्म, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है बेटा इस चैप्टर का, अणुसंख्यक गुणधर्म। ओके, अणुसंख्यक गुणधर्म के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चे भी जस्ट क्लास ट्वेल्थ में आएंगे, उनको ज्यादा पता नहीं होगा, तो इस पर ज्यादा बोलना भी वाजिब नहीं रहेगा, ठीक नहीं रहेगा। ओके, तो यार ये मेन मेन चीजें हैं जो हमें इस चैप्टर के अंदर कंप्लीट करनी होती है, अच्छे से समझनी होती है। तो I hope आप इन सारी चीजों को ढंग से समझेंगे, बढ़िया से क्लियर करेंगे, और ये चैप्टर बहुत अच्छा है, बहुत ही फायदेमंद है आपके लिए सारी बेसिक चीजों को कवर करने के लिए। अब जैसे कि यहां पर ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे अलग-अलग तरह के क्वेश्चन है जो मैं लेकर आया हूं, इन क्वेश्चंस को हमें समझना है। कैसे समझेंगे? जब तक पहले हमें थोड़ा बेसिक लेवल का आइडिया नहीं होगा कि मुझे कैसे कोई क्वेश्चन लगाना है फिजिकल केमिस्ट्री में, तो उसके लिए कुछ बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन चाहिए मुझे। ओके, सॉलिड स्टेट पढ़े या ना पढ़े? अनमोल शर्मा बेटा, सॉलिड स्टेट अगर तू सिर्फ ट्वेल्थ की तैयारी कर रहा है तो कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। NEET की तैयारी कर रहा है तो अभी सॉलिड स्टेट को होल्ड पे रख दे, क्योंकि न्यू एनसीईआरटी में उसको हटा दिया है। जब तक एनटीए अपना सिलेबस रिलीज नहीं करेगा तब तक उसको ये मान के चल कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही आता है, तो अभी उसको थोड़ा होल्ड करके रखो, बाद में उसको पढ़ लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अपन पढ़ेंगे बाद में। हाँ जी, तो अब यार काम की बात पर आते हैं, मोल, मोल, हाँ जी, तो जैसा कि आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा मोल के बारे में, बहुत सारी चीजें आपने पढ़ी होगी मोल के बारे में, ठीक है। तो यहां पर हमारे को जितना काम का है उतना पढ़ना है बस। ओके, तो मोल है क्या यार? जैसे आप मार्केट में केले लेने जाते हो, दर्जन के भाव से मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं गुड़गांव में, तो गुड़गांव में तो दर्जन के भाव से मिलते हैं कि सत्तर रुपए के एक दर्जन, इस हिसाब से साठ रुपए के एक दर्जन। कहीं थोड़े अगर दूसरे एरिया में चले जाओ तो वहां पचास रुपए के एक दर्जन मिल जाते हैं। ओके, तो यार हाँ जी क्लियर हो गया, मोल ही तो लिखा है बेटा, एमओएलई। ओके, तो यार कहीं ना कहीं ये दर्जन भी एक संख्या को बताती है, जैसे कि एक दर्जन में बारह होता है। अब ये बारह कोई भी हो सकता है ना, एक दर्जन में बारह पेन हो सकते हैं, एक दर्जन में बारह आम हो सकते हैं, एक दर्जन में बारह सेब हो सकते हैं। उसी तरीके से एक सैकड़े का मतलब होता है, एक सैकड़ा मतलब सौ, एक सैकड़े का मतलब है सौ। तो कहीं ना कहीं यह एक नंबर को बता रहा है कि एक सैकड़ा में सौ होता है, एक दर्जन में बारह होता है। उसी तरीके से एक मोल भी एक संख्या को डिनोट करता है। एक दर्जन बराबर बारह, अब बारह एक संख्या है, एक मतलब बारह चीजों का समूह, बारह वस्तुओं का समूह मतलब एक दर्जन। जैसे कि बारह पेन तो एक दर्जन, बारह आम तो एक दर्जन, बारह सेब तो एक दर्जन, बारह को एक दर्जन, बारह कोई भी हो वो एक दर्जन के इक्वल होएगा। जैसे कि बारह स्टूडेंट तो एक दर्जन स्टूडेंटों ने, एक दर्जन स्टूडेंट्स ने कॉलेज के बाहर धरना दिया, ऐसा आता है ना, छात्र नेता आते हैं तो वो आके कॉलेज के बाहर धरना, धरना देने लगते हैं, तो एक दर्जन स्टूडेंट्स ने कॉलेज के बाहर धरना दिया। तो भैया ये अभी, आज अभी जैसे कि आपने पढ़ा होगा उड़ीसा में ट्रेन पटरी से उतर गई तो उसमें बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई यार। तो मतलब वैसे तो उनके लिए तो मतलब अपन मतलब उनके लिए तो यार अपन मतलब यही बोल सकते हैं कि जो भी उसमें दुर्घटना में घायल हुआ है उन सबका बढ़िया से ठीक से उपचार हो, वो बढ़िया से ठीक ठाक होकर के वापस अपनी लाइफ जी सकें। और उसमें आपने ये सुना होगा कि सैकड़ों लोग, सैकड़ों लोग उसमें मतलब उनकी डेथ हो गई, तो कहीं ना कहीं वो सैकड़ों बताता है, मतलब सौ सैकड़ों लोग मतलब बहुत ज्यादा, और एक सैकड़े का मतलब होता है सौ। तो कहीं ना कहीं यहां पर सिंपल सी ये चीजें हैं कि सैकड़े का मतलब है सौ, दर्जन का मतलब है बारह। ओके, हाँ जी हाँ। तो यार वो जो दुर्घटना में हुआ बहुत गलत हुआ। ओके, तो अब अपन उसका कुछ भी नहीं कर पा सक-, कुछ, कुछ भी नहीं कर सकते, वो दुर्घटना तो हो ही गई। लेकिन अब आगे से जो अपनी गवर्नमेंट है और ज्यादा सतर्क रहेगी ताकि इस तरह की दुर्घटना ना हो सके, इनको कम से कम किया जा सके। तो यार कहीं ना कहीं एक दर्जन बराबर बारह, एक सैकड़ा बराबर सौ है, तो उसी तरीके से एक मोल बराबर भी कुछ होता है। और ये मोल, एक मोल किसके बराबर होता है बेटा? ये एक संख्या सिक्स, जैसे ये एक संख्या है, उसी तरीके से कण जो बहुत छोटे छोटे होते हैं ना, जैसे कि परमाणुवीय कण बहुत छोटे छोटे होते हैं, तो एक मोल बहुत बड़ा नंबर होता है बेटा। एक मोल में कितने सारे कण होते हैं? 6.023 गुणा दस की घात तेईस, इतने सारे कण होते हैं। अगर इतने सारे कण हो तो उसको बोल देंगे हम एक दर्जन।
ये एक बहुत बड़ी संख्या है जिसको हम सिंपल में बोल देते हैं अच्छा ये तो एक दर्जन है। ओके, जैसे कि हजार किलो, अरे हजार किलो नहीं है वो, मतलब वो तो एक टन है। एक टन में हजार किलो होता है ना, तो एक हजार किलो बहुत बड़ा लगता है, एक टन। तो कहीं ना कहीं एक मोल एक इतने सारे कणों की संख्या को रिप्रेजेंट करता है। और ये किसके लिए काम में लेते हैं हम? मोल कहीं ना कहीं हमें पदार्थ की मात्रा को बताता है। किसको बताता है बेटा? पदार्थ की मात्रा को बताता है। अच्छा सर, ये संख्या कहां से आई? आपके घर से आई, मेरे घर से आई, कहां से आई ये संख्या? तो बेटा ये संख्या अगर हम बात करें, सर ये कहां से निकाला गया, इन कणों की संख्याओं को कहां से निकाला गया? तो बेटा देखो ध्यान से, अपन ज्यादा डिटेल में जाएंगे नहीं, लेकिन एक होती है mass spectroscopy, mass spectroscopy, mass spectroscopy ये एक ऐसी ब्रांच है जिसके जरिए हम क्या करते हैं, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, किसी भी पदार्थ उनका द्रव्यमान ज्ञात करते हैं। तो ये जो वैल्यू आती है किसके लिए आती है? कार्बन 12 के 12 ग्राम परमाणु, कार्बन 12 के 12 ग्राम परमाणु, 12 ग्राम, 12 ग्राम में उपस्थित, में उपस्थित परमाणुओं की संख्या होती है, उपस्थित परमाणुओं की संख्या होती है, परमाणुओं की संख्या है ये कि मैंने कार्बन 12, कार्बन 12, कार्बन एक तत्व है जिसका परमाणु भार होता है 12, तो कार्बन 12 का मैंने कितना लिया? 12 ग्राम। जैसे कि मैंने क्या लिए, 12 ग्राम गेहूं लिए। 12 ग्राम गेहूं में क्या होंगे? बहुत सारे गेहूं होंगे। ओके, तो उनकी संख्या एक मोल के बराबर है इसके अनुसार, मतलब कार्बन 12 का मैंने 12 ग्राम लिया, अब उसमें कितने सारे कण आए, कितने सारे परमाणु आए, इतने सारे आए, इतने सारे परमाणु एक मोल के बराबर है। जैसे मैंने, मैंने उठा लिए 200-300 अनाज के दाने उठा लिए, तो वो एक मुट्ठी हो गया। तो सेम उस तरीके से कि भैया कार्बन 12 के 12 ग्राम में, कार्बन 12 के 12 ग्राम में जितने परमाणु की संख्या है ना, वही एक मोल के बराबर है। तो वो संख्या इतनी सारी आई थी, ठीक है, ओके। तो एक मोल में इतने सारे कण होते हैं। अब ठीक है, ये बात हमें समझ में आ गई, ये चीज हमने क्लियर कर ली। अब सर ये मोल हमारे कहां काम में आता है, इससे हम और क्या-क्या चीजें पता लगा सकते हैं, या मोल किस तरीके से हम ज्ञात कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अपने काम काम की चीजें हैं बेटा, जो हमें कहीं ना कहीं विलयन वाले चैप्टर में समझ, हमारी समझ को बढ़ाएगी, हमें उतना जानना है ताकि हम अच्छे से इनको समझ सके, बढ़िया से क्लियर कर सके। तो यार मोल ज्ञात करना, मोल इसको एन से व्यक्त करते हैं, मोल को स्मॉल एन से व्यक्त करते हैं। मोल ज्ञात करना, हेलो जी, हेलो बच्चों, तो अब मुझे आप बताओ कमेंट बॉक्स में मोल ज्ञात करने के सूत्र क्या हैं। बिहार से हो, अरे वाह, वेरी गुड, हाँ जी, ओके, तो आ जाइए जी, आ जाइए। मनोज जी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं बेटा, आपके लिए ऑलरेडी हमने बेस्ट से बेस्ट कर रखा है। ये कुछ हम थोड़ा और हमारी तरफ से जो यूट्यूब वाली जनता है उनको दे सकें थोड़ा सा, ओके। हाँ जी, मोल ज्ञात करने के क्या क्या फॉर्मूले होते हैं? तो यार मोल ज्ञात करना है तो मोल ज्ञात करने का यहां पर पहला फॉर्मूला होता है कि आपको ग्राम में भार दे रखा हो और आपको बाकी चीजें आपको ग्राम में भार दिया जाए। जैसे कि मान लो कि जो परमाणुवीय कण है या अणु है या यौगिक है, उनका ग्राम में कुछ भार दे रखा है, 10 ग्राम, 15 ग्राम, 30 ग्राम, और आपसे बोला जाए उनके अंदर कितने मोल है, तो सिंपल सा सूत्र है बेटा, ग्राम में भार बटे मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान। अब ये मोलर द्रव्यमान क्या होता है? मोलर द्रव्यमान परमाणु के लिए, परमाणु के लिए उसका परमाणु भार ग्राम में, ग्राम परमाणु भार, ग्राम परमाणु भार मतलब परमाणु भार को ग्राम में लिख दो। जैसे कार्बन का 12 होता है तो 12 ग्राम, ओके। और अणु के लिए होता है ग्राम अणुभार, अणु के लिए क्या होता है? ग्राम अणुभार, ग्राम अणुभार, ओके। जैसे कि परमाणु, अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन, हाइड्रोजन, ये सब परमाणु है, ओके। तो इनका ग्राम परमाणु भार ही आपका यहां पे रखना है। जैसे कि ऑक्सीजन का परमाणु भार होता है 16, तो ग्राम में लिखोगे तो 16 ग्राम, नाइट्रोजन का 14 ग्राम, कार्बन का कितना होता है 12 ग्राम, हाइड्रोजन का कितना होता है 1 ग्राम। तो ये ग्राम परमाणु भार है, ओके। और अणु के लिए अगर मैं बात करूं, अणु क्या होता है? जो इसमें एक से ज्यादा परमाणु हो, जो मतलब परमाणु से मिलकर बना हो। तो अणु की अगर मैं बात करूं, जैसे कि H2 ये एक अणु हो गया, O2 ये एक अणु हो गया, N2 ये एक अणु हो गया, CO2 ये अणु हो गया, H2O ये एक अणु हो गया। तो अगर मैं यहां पर इनका अणुभार लिखूंगा, ग्राम अणुभार ग्राम में लिखूंगा, तो यार यहां पर अगर मैं बात करूं, जैसे कि H2 का होता है 2 ग्राम, ग्राम अणुभार ये, ठीक है, ओके। अगर मैं O2 की बात करूं तो एक ऑक्सीजन का होता है 16, दो ऑक्सीजन इसमें, 2 गुणा 16 ये हो जाएगा 32 ग्राम अणुभार, या फिर मोलर द्रव्यमान बोल दो। मोलर द्रव्यमान का मतलब एक मोल का द्रव्यमान, एक मोल का द्रव्यमान, भाई एक मोल का द्रव्यमान जितना होता है यहां रख दो, टोटल कितना दे रखा है निकाल लेंगे। ओके वेरी गुड। N2 का कितना आएगा? इससे क्या होगा, जिन बच्चों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है उनका रिवीजन हो जाएगा। N2 का हो जाएगा बेटा, एक ऑक्सीजन का 14 होता है, दो से गुणा कर दो, कितना हो जाएगा 28 ग्राम। ये मोलर द्रव्यमान या ग्राम अणुभार आ जाएगा। वेरी गुड। CO2 का, कार्बन का होता है 12 ग्राम, ऑक्सीजन दो ऑक्सीजन है, एक का हो जाएगा बेटा 16, तो दो से गुणा कर दो, ये आ जाएगा 44 ग्राम। ओके, H2O के लिए निकाल दो, दो हाइड्रोजन है, एक का एक होता है, एक ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का 16, इसको जोड़ोगे तो ये आ जाएगा 16 और दो 18 ग्राम। क्या आ गया ये ग्राम अणुभार। तो आपको मोल निकालना हो तो आप क्या करेंगे, मोलर द्रव्यमान से डिवाइड कर देंगे, जो भी ग्राम में भार दे रखा है तो आपको मोल निकल जाएगा। आप अच्छे से मोल ज्ञात कर सकते हो। जैसे कि एक क्वेश्चन लेते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन लेते हैं बेटा, ओके, जैसे कि KClO3 दे रखा है, KClO3, okay, के 367.5 ग्राम में उपस्थित मोलों की संख्या होगी, उपस्थित मोलों की संख्या होगी, मोलों की संख्या होगी। अब इस क्वेश्चन को मुझे करना है, तो यार यहां पर इस क्वेश्चन को करने के लिए मुझे क्या पता करना है, मोल की संख्या ज्ञात करनी है। तो मोल की संख्या ज्ञात करने के लिए मेरे को सूत्र लगाना पड़ेगा, ग्राम में भार बटे अणुभार, मोलर द्रव्यमान, ग्राम में भार बटे मोलर द्रव्यमान। अब इसका ग्राम में भार इतना दे रखा है, इसका मुझे मोलर द्रव्यमान ज्ञात करना पड़ेगा, अर्थात इसके एक मोल का भार ग्राम में कितना होता है वो मुझे पता होना चाहिए। तो जरा देखो ध्यान से, KClO3 का अणुभार का अणुभार मुझे निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब तक ये पता नहीं चलेगा कैसे काम चलेगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया अमरीश। अब जरा देखो ध्यान से, पोटेशियम और क्लोरीन और तीन ऑक्सीजन है इसमें। इसमें क्या क्या है, पोटेशियम है, क्लोरीन है और तीन ऑक्सीजन है। उन तीनों को जोड़ना पड़ेगा तब जाकर के इस, इसके लिए क्या निकाल पाऊंगा मैं, ग्राम अणुभार या मोलर द्रव्यमान में निकाल पाऊंगा। तो जरा देखो ध्यान से, पोटेशियम का कितना होता है बच्चों, पोटेशियम का परमाणु भार होता है बेटा कितना, 39। नहीं पता है तो आपको इस पे प्रैक्टिस करनी चाहिए, अभी मैं लिखवा दूंगा अगले पेज पे, ठीक है, ओके। अगला क्लोरीन का होता है 35.5, ओके, तीन ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का होता है सोलह, तो जरा देखो ध्यान से, ये उनचालीस और पैंतीस दशमलव पांच, ये हो जाएगा चौहत्तर दशमलव पांच और ये हो जाएगा अड़तालीस। अगर आप इनको जोड़ लोगे चौहत्तर अड़तालीस होता है एक सौ बाईस, ये आ जाएगा एक सौ बाईस दशमलव पांच ग्राम। क्या अणुभार आ गया? दिया क्या है? ग्राम में भार, के सी एल ओ थ्री का ग्राम में भार का ग्राम में भार, बच्चों ने कर भी लिया। ओके, ये कितना दे रखा है? तीन सौ सड़सठ दशमलव पांच ग्राम। बस तो मोल ज्ञात करना है। मोल ज्ञात करने का सूत्र होता है ग्राम में भार बटे अणुभार। ग्राम में भार कितना है? तीन सौ सड़सठ दशमलव पांच है गुरुजी। अणुभार कितना है? एक सौ बाईस दशमलव पांच है। तो तीन बार छम छम तीन मोल आ गया। ओके, जब भी मोल आप इंग्लिश में लिखोगे ना इकाई के रूप में, तो ई नहीं लगाना, ठीक है, एम ओ एल लिखना होता है, ध्यान रखना। ओके, तो यहां पर ये कटकुटाकर कितना आ जाएगा? तीन मोल आ जाएगा। बोलो तो समझ में आया? ग्राम में भार दे रखा है, फिर मोल निकालने के लिए बोला जा रहा है हमसे, तो डेफिनेटली हम कर सकते हैं, हमें घबराने की जरूरत नहीं है, अच्छे से कर सकते हैं। ओके जी, अब आगे बढ़ते हैं। अब सर ग्राम में भार देने के बजाय मुझे संख्या दे रखी हो तो बिल्कुल, तो जरा देखो ध्यान से संख्या वाला कैसे करना है। चूंकि हम जानते हैं बेटा एक मोल में कितना होता है, छह दशमलव जीरो दो तीन गुणा दस की घात तेईस होता है। अच्छा, इस संख्या को क्या बोलते हैं? इस संख्या को बोलते हैं बेटा जी आवोगाद्रो संख्या, एवोगैड्रो नंबर, आवोगाद्रो संख्या, आवोगाद्रो, आवोगाद्रो संख्या, पक्का आवोगाद्रो। भैया आवोगाद्रो वैज्ञानिक का नाम है। जैसे अगर तुमने खोज करी होती तो तुम बोले रामचरण संख्या, ठीक है, सलमान खान संख्या, ठीक है। अगर मैंने खोज करी होती तो फिर मैं कामेश संख्या बोलता, ठीक है। तो आवोगाद्रो जी ने उनकी खोज करी, तो आवोगाद्रो संख्या इसको बोलते। और आवोगाद्रो संख्या को बताने के लिए एन ए का इस्तेमाल किया जाता है, एन ए या एन नोट, कई बुक्स में एन नोट भी लिखा होता है, एन के नीचे जीरो। ओके, अब एक मोल में इतने सारे कण होते हैं या एन ए के बराबर कण होते हैं, बोल सकते हैं इतने सारे कण होते हैं। ओके, तो एक मोल में इतना होता है। जैसे कि एक आपके पास पेंसिल के डिब्बे हैं बहुत सारे, एक डिब्बे में अगर मान लो एक डिब्बे में पांच पेंसिल है, ओके, ऐसे आपके पास, ऐसे आपके पास एक डिब्बे में पांच पेंसिल है, ऐसे आपके पास पिचहत्तर पेंसिल है, तो कितने डिब्बे हो जाएंगे? पिचहत्तर बटे पांच किया आपने, फिर इसको सोल्व किया, जो भी आंसर आया उसके हिसाब से आपने वैल्यू निकाल ली। तो कहीं ना कहीं आपके पास जितने पेंसिल है और एक डिब्बे में कितने पेंसिल है उससे डिवाइड करा, तो सेम वहीं पर यहां पर मोल ज्ञात करने का भी सूत्र एक और बन गया बेटा। मोल ज्ञात करना, मोल ज्ञात करने का एक सूत्र और बन गया कि जब मुझे कणों की संख्या दे दी जाए तो एक मोल में कितने कण होते हैं उससे डिवाइड कर देंगे। ओके, तो यहां पर ऊपर लिखेंगे कणों की संख्या, कणों की संख्या बटे एक मोल में कितने कण होते हैं, Na के बराबर, बोले तो 6.023 गुणा 10 की घात 23। क्या मेरी बात समझ में आई? या इसको Na लिख कर के छोड़ दो, ठीक है, या Na। Are you getting my point? तो इस तरीके से हम यहां पर मोल ज्ञात कर सकते हैं। बोलो रसगुल्लो, मोलरता और मोललता में क्या भिन्नता है? ओके बेटा, एक में र आता है, एक में ल आता है, ये भिन्नता है। ओके, हाँ जी, ओके। तो यार I hope यहां तक ये चीजें क्लियर हो गई। तो हमने ये चीज भी देख ली। अब इस पर रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए, सर मेरे को अब ये बताओ इसके अंदर कितने मोल है, क्या-क्या चीजें हैं, सारी चीजें हम यहाँ पे बढ़िया से देखेंगे, हर एक चीज को बढ़िया से क्लियर करेंगे। ये समझ में आ गया। अब सर इस पर कोई क्वेश्चन करवा दो, जैसे कि अगर मान लो मैंने क्वेश्चन लिया हुआ है कि इस पर, okay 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 okay, हाँ जी। अब जैसे कि ये वाला क्वेश्चन अपन लगाते हैं, फिर उस पर भी चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। या फिर पहले एक बार मैं तुम्हें बता देता हूं एक सिंपल सा कोई भी क्वेश्चन लेकर के, जैसे कि क्वेश्चन मान लो कोई भी हमने क्वेश्चन ले लिया और उसके अंदर मुझे क्या बताना है, परमाणु, परमाणु की कणों की संख्या दे रखी है मुझे, और बताना है फिर इसके कितने मोल लगेंगे। जैसे कि मान लो सिंपल सा 3.01, ठीक है, इंटू टेन टू दी पावर 23, या फिर इसको लेकर के चलते हैं अपन। आपके पास क्वेश्चन है, ठीक है, बढ़िया से। जैसे कि मान लो एक क्वेश्चन मैं लेता हूं, एक क्वेश्चन मैं लेता हूं, शायद मैंने पहले भी ये क्लास में करवाया हुआ है, आपने अच्छे से किया हुआ है, सारी चीजें आपने देखी हुई है, ठीक है। यदि CO2 के, यदि CO2 के, यदि CO2 के 6 गुणा 10 की घात 20 अणुओं को, अणुओं को, ओके, अणुओं को 200 मिलीग्राम CO2 में से हटा लिया जाए, हटा लिया जाए तो शेष CO2 के मोल होंगे। ये क्वेश्चन करोगे बेटा? हाँ जी, बताओ, बताइए, बताइए बच्चों, बताइए, क्या आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे कि मेरे पास CO2 के इतने सारे अणु हैं, ओके, उसमें से मैंने 200 मिलीग्राम हटा दिया, 200 मिलीग्राम CO2 हटा दी, तो आपको बचे हुए CO2 के मोल बताने हैं। अब ये क्वेश्चन कैसे करें? फिजिकल केमिस्ट्री की खासियत यही होती है, फिजिकल केमिस्ट्री की खासियत यही होती है कि हम पढ़ते तो हैं, हमें समझ में भी आता है, लेकिन जब सामने क्वेश्चन आता है तो दिमाग काम करना बंद हो जाता है, हैंग हो जाता है कि ई साला चल क्या रहा है। ओके, तो अब यहां पर इस क्वेश्चन को अच्छे से समझो और क्या है इसमें चीज, सारी बातों को क्लियर करो। यार भाइयों, हमें इसमें क्या बोला गया है कि मेरे पास इतने सारे CO2 अणु मैंने को 200 मिलीग्राम में से, क्वेश्चन दोबारा देखो, 200 मिलीग्राम CO2 में से मैंने इतने सारे अणु हटा दिए, मतलब टोटल मेरे पास 200 मिलीग्राम Mg CO2 है, टोटल इतनी है। ओके, अब टोटल इतनी है तो इतने में से मैंने कितने हटा दिए? इतने में से मैंने इतने 6 गुणा दस की घात 20 अणु CO2 के हटा दिए। अब मेरे को अंतर ही तो बताना, इतने में से इतना आ गया तो कितना बचा। अब सर आप किसको, mg milligram, ये तो भार है और ये संख्या है, भार में से कभी संख्या घटती है क्या? अब जैसे कि मैं मान लो आपसे ये पूछ लूं, मान लो 2 किलो में से, अब मैं आपसे ऐसा एक मतलब एक अलग ही पेचीदा सा क्वेश्चन पूछ लूं कि बता भाई, ठीक है, 500 ग्राम में से 500 ग्राम में से अगर मैं 17 केले हैं, 500 ग्राम में से अगर मैं आ, कुछ संख्या हटा लूं, 500 ग्राम में से, जैसे कि मान लो 500 ग्राम में से मैंने 2 केले हटा लिए, बता कितने केले बचे। तो ये कोई संख्या नहीं रही ना, मतलब समान को समान में से घटाया जाता है। ये तो भार है और ये संख्या है, ये तो भार है, ये संख्या है, मतलब हम इनको डायरेक्ट माइनस नहीं कर सकते। इन दोनों के बीच की एक कड़ी है मोल। इससे पहले मुझे मोल निकालना पड़ेगा, इससे मुझे मोल निकालना पड़ेगा, फिर माइनस कर दूंगा, आंसर आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर हो गया क्या? यहां पर ये भार दिया हुआ है, ये संख्या दी हुई है, तो मुझे पहले इसके मोल निकालने पड़ेंगे, इतने मोल माइनस इतने मोल, बचे हुए मोल, ठीक है, ओके वेरी गुड। तो यहां से पहले मैं CO2 के मोल निकाल लूं क्या, moles of CO2, moles of CO2 find out कर सकते हैं। तो moles of CO2 find out करने का फॉर्मूला होता है ग्राम में भार बटे अणु भार। तो ग्राम में भार तो नहीं दे रखा, मिलीग्राम में दे रखा है भाई साहब। तो ग्राम में भार हो जाता है 200 मिलीग्राम में दे रखा है। अब जरा देखो ध्यान से, इस मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करने का कुछ पता है आपको? एक ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं पता है क्या आपको? बताओ यार बच्चों, क्योंकि हम फिजिकल को कर सकते हैं बट फिजिकल हमसे इसलिए नहीं हो पाती क्योंकि हमें क्वेश्चन में समझ नहीं आता, पहली बात तो। दूसरी बात, हमसे कैलकुलेशन नहीं होती। तीसरी बात, हम मात्रक बदलना भूल जाते हैं। ओके, तो मैं आपको यह बता देता हूं, मैं आपको यह बता देता हूं बेटा, एक ग्राम में होता है हजार मिलीग्राम। ओके, मतलब एक ग्राम में होते हैं दस की घात तीन मिलीग्राम। तो मुझे तो मिलीग्राम को ग्राम में बदलना है, तो यार अगर मैं इसको उल्टा कर दूं तो एक मिलीग्राम बराबर हो जाएगा दस की घात तीन नीचे आएगा, ऊपर जाएगा माइनस तीन हो जाएगा, दस की घात माइनस तीन ग्राम। एक मिलीग्राम में इतना होता है। ओके, ये छोटी छोटी चीजें हैं बेटा, ताकि आप इनको निकाल सको, बढ़िया से इनको दूर कर सको। एक ग्राम में होते हैं हजार मिलीग्राम, तो यहां पर एक, इसको 200 गुणा एक एमजी लिख सकता हूं ना, और एक एमजी की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, दस की घात माइनस तीन। तो यहां पर क्या मैं दस की घात माइनस तीन से गुणा करते हैं, ये ग्राम में कन्वर्ट हो गया। वेरी गुड, ओके। अब CO2 का भार कितना होता है भैया, 44, सही कर रहे हैं अपन। ओके, तो यहां पर इसको सोल्व करना पड़ेगा, यहां पे इसको सोल्व करना पड़ेगा, थोड़ी कैलकुलेशन आएगी, सही कर रहे थे क्या अपन? ओके, हाँ जी। अब यहां पर कैलकु इसको 220 कर ले तो कट जाएगा यार, ये अगर इसको 220 ले लेंगे ना तो कट जाएगा। यहां 220 ले लेते हैं, 220 मिलीग्राम कर लेते हैं, 220 मिलीग्राम कर लेते हैं ताकि कैलकुलेशन अपनी आसान हो जाए। हाँ जी, ओके। तो 220 जैसे ही हम करेंगे तो बताओ रसगुल्लो कितनी बार कटा ये? 5 बार। ओके, कितनी बार कटा बेटा? 5 बार। तो ये हो गया 5 गुणा दस की घात माइनस तीन। क्या निकला ये? हेलो हेलो यूट्यूब वाली जनता, समझ में आया आपको जो मैं कर रहा हूं? 5 गुणा दस की घात माइनस तीन आया। क्या आया ये? मोल आया। क्या आया ये? मोल आया CO2 का जो टोटल था, इतना मोल आ गया मेरे पास। अब इतने मोल में से मैंने इतने मोल निकाल दिए। अब कितने मोल निकाल दिए भैया? यहां से वापस से मोल निकाल लो। मोल ज्ञात करने का सूत्र ये क्या दे रखी है मेरे को? संख्या दे रखी है, तो संख्या को संख्या से डिवाइड करेंगे ना भैया। इतने सारे अणु दे रखे हैं, छह गुणा दस की घात बीस दे रखा है, और एक मोल में कितना होता है? एक मोल में इतना होता है। अब मैं आपको खास कायदे की बात ये बताता हूं बेटा, Na का मान कितना होता है? 6.023 गुणा दस की घात तेईस।
ये तो होता है, हम भी जानते हो आप भी जानते हो, लेकिन हमें NEET के एग्जाम में गोला भरना है। ओके, वहां पे पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी, हम अप्रोक्स में लेकर के आंसर निकाल लेना। तो यार मैं इसको अगर देखो 6.0 फिर 2, 6 के लगभग ही मान है ना, तो इसको अप्रोक्स में आप 6 लेकर के भी सोल्व कर सकते हो, इतनी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो 6.02 बोलो या 6 बोलो, काम हो जाएगा, अपने को काम निकालना है, ठीक है, अपने को वहां पर बिल्कुल रिसर्च नहीं करनी है, गोला भर के आगे बढ़ना है। तो जीबीएम गोला भरो मेथड ये अप्लाई किया करो जहां पर पॉसिबल हो सके। ओके, काटने में आसानी रहेगी। ओके, तो जैसे ही अगर तुम यहां पर नीचे Na का मान रख दोगे, Na, Na की जगह क्या रखोगे, ये ऊपर तो 6 गुणा दस की घात बीस हो गया, नीचे 6 गुणा दस की घात तेईस हो गया। ओके, तेईस हो गया। ओके, 6 से 6 छम छम, और ये कट जाएगा 3 बार, तो 10 की घात माइनस तीन मोल आ गए क्या, ये हमने निकाल लिए। इतने सारे मोल में से इतने सारे मोल मैंने माइनस कर दिए, तो मैंने यहां पर आपको दोनों तरीके से मोल ज्ञात करना सिखा दिया। ग्राम में भार दे रखा हो तो कैसे ज्ञात करते हैं, संख्या दे रखी हो तो कैसे ज्ञात करते हैं, समझ में आ गया। अब इतने में से उतने माइनस करने, शेष मोल आ जाएंगे। तो शेष मोल, शेष CO2 के मोल, टोटल मोल पांच गुणा दस की घात तीन, सही है ना, तीन ही था, माइनस तीन, ओके, और माइनस दस की घात माइनस तीन, इसको एक गुणा दस की घात माइनस तीन लिख दूं, ठीक है। ओके, तो अब बस क्या करना है अपने को, दस की घात कॉमन क्या आ रहा है, दस की घात माइनस तीन यहां पे भी, दस की घात माइनस तीन यहां पे भी। ओके, तो पांच माइनस एक बच गया, दस की घात तीन मैंने पीछे कॉमन ले दिया, तो भैया पांच माइनस एक चार हो गया, तो चार गुणा दस की घात माइनस तीन, क्या आई ये ग्राम में मात्रा आई, मिलीग्राम में मात्रा आई नहीं, ये मोल आए, तो पीछे मोल लिख दो। समझ में आया? ओके, अरे समझ में आया? हर एक बच्चे को समझ में आ सकता है। और जो बच्चे ऑलरेडी बेटा, अब मुझे ये लगता है कि जो आरंभ बैच में पढ़ रहे हैं और जो तुम यहां पे पढ़ रहे हो, दोनों में अब साफ डिफरेंस दिखाई दे रहा है कि वो ऑलरेडी ये चीजें कर पा रहे हैं, उन्हें अच्छे से हमने पढ़ाया है। तो अगर आप भी चाहते हो ज्वाइन करना टाइम पर तो आप ज्वाइन कर सकते हो, और अगर लगता है कि यार हमको तो आता है, फिर वो वाली बात अलग है। ओके, तो ये चीजें आप समझ पा रहे हो बच्चों। बेटा अभी चैप्टर चल रहा है अपना विलयन वाला, तो उससे पहले कुछ छोटी छोटी चीजें जो मैं आपको समझाना चाहता हूं वो मैं क्लियर करवाना चाहता हूं। ओके, तो ये चीज क्लियर हो गई। अच्छा सर, ये वाली बात भी हो गई। अब एक और होता है मोल ज्ञात करने का फॉर्मूला। मोल ज्ञात करने का एक और फॉर्मूला होता है, वो क्या होता है? हाँ जी, किसी गैस के लिए अगर तुम्हें मोल ज्ञात करना हो, किसी गैस के लिए, किसी किसी के लिए नहीं, किसी गैस के लिए, हाँ जी, अगर मैं किसी गैस के लिए मोल कैलकुलेट करना चाहता हूं तो यहां पर एक फॉर्मूला और होता है बेटा, किसी को पता है? मोल ज्ञात करने का एक फॉर्मूला और होता है, ठीक है। वो फॉर्मूला क्या है? आपको कुछ विशेष परिस्थितियों पर आयतन दिया जाएगा, ओके। तो वो स्थितियां क्या है? एसटीपी या एनटीपी पर आयतन, ओके, बटे 22.4, यहां पे जो भी आयतन है वो लीटर में लिखना, ओके, इस तरीके से ये वाला फॉर्मूला, ओके। एसटीपी या एनटीपी, क्योंकि दोनों पर आयतन यही होता है ना, अपन 22.4 लेके सोल्व करते हैं बेटा, ओके। एसटीपी बोलो या एनटीपी बोलो, क्योंकि दोनों पर हम आयतन क्या लेके सोल्व करते हैं, आगे 22.4 ही लेकर के चलते हैं, ओके। हाँ जी, जो भी आयतन दे रखा है बटे 22.4 करना होगा। क्यों? क्योंकि एक मोल का आयतन इतना होता है एसटीपी पर या एनटीपी पर, ठीक है। तो जो भी जितना भी आयतन दे रखा है उसको एक मोल के आयतन से डिवाइड कर दो, ठीक है, तो काम हो जाएगा और अपना कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। बोलो जी बोलो, समझ में आ गया? समझ में आ गया? अरे क्लियर हो गया? हर एक बच्चे को क्लियर हो गया? अच्छा, ये एसटीपी एनटीपी अगर पता नहीं हो तो देखो ध्यान से, एसटीपी का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, मानक ताप दाब, हिंदी में लिख देता हूं, मानक ताप दाब, मानक ताप दाब, बोलो रसगुल्लो। और एनटीपी का मतलब होता है मानक, सॉरी, सामान्य ताप दाब, सामान्य ताप दाब, ओके। मानक परिस्थितियों पर जो प्रेशर होता है बेटा, प्रेशर पी दाब, ये लिया जाता है एक बार, ओके। और टेम्परेचर होता है कितना, दो, जीरो डिग्री सेल्सियस या फिर 273 केल्विन, ठीक है, ये लेते हैं। और जबकि यहां पर एनटीपी पर जो प्रेशर लेते हैं वो एटीएम में लेते हैं, एक एटीएम। और जबकि टेम्परेचर ये लेते हैं बेटा 20 डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिरानवे पॉइंट वो वन फाइव लिख दो, ठीक है, इतना वो यहां पे भी लिख दो, फिर वन पॉइंट वन फाइव केल्विन, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच और दो सौ तिरानवे दशमलव एक पांच, ओके। तो यार ये बेसिक आपको पता होना चाहिए ताकि आप अच्छे से अभी से NEET 2024 का एग्जाम निकालो। तो छोटी छोटी जानकारियां पता होनी चाहिए। और आयतन दोनों स्थितियों पर कितना आता है, 22.4 ही आता है, ठीक है, ओके। एसटीपी बोलो या एनटीपी बोलो, दोनों पर एक मोल गैस का आयतन, एक मोल गैस का आयतन, ठीक है, वैसे एक में 22.7 आता है लेकिन अपन कैलकुलेशन में 22.4 ही रखते हैं बेटा, ठीक है। एक मोल गैस का आयतन कितना होता है एसटीपी या एनटीपी पर, बाईस पॉइंट चार लीटर। इसी से आपको कैलकुलेशन सोल्व करनी है सारी की सारी, जितनी भी कैलकुलेशन है वो सारी इसी पर सोल्व करनी है। अब सर बहुत सारे पूछते हैं, सर यहां बार लिखा, यहां एटीएम लिखा, ये एटीएम पैसे निकालने वाला है क्या? नहीं, ये दाब की इकाई है, बार भी दाब की इकाई होती है, ये भी, तो इनमें आपस में कोई संबंध होता है क्या? हाँ जी, एक बार बराबर 0.984 एटीएम होता है, मतलब एक बार इतने एटीएम के बराबर होता है, मतलब एटीएम बड़ा होता है, बार छोटा है, क्योंकि देखो दशमलव में ना जीरो से कम वैल्यू, एक से छोटी वैल्यू है, तो ये रिलेशन ध्यान रखना, कन्वर्ट करने में काम आएगा। ओके बच्चों, तो ये हमने तीसरा फॉर्मूला जान लिया मोल ज्ञात करने का। ओके, अब अगली बात, तो सर इस पे एक आध क्वेश्चन करवा दो तो मौज हो जाएगी हमारी। ओके, तो यार एक आध क्वेश्चन देख लो, फिर अपन ना जो क्वेश्चन में लेकर आया हूं उनको सोल्व करते हैं, फिर आगे सांद्रताओं के बारे में चर्चा करते हैं, क्योंकि पहले मोल जानना ज्यादा जरूरी है। हाँ जी, तो जैसे कि मान लो एक क्वेश्चन अपन ले लेते हैं, उसको सोल्व करते हैं बढ़िया से, अच्छे से, और सारी चीजों को समझते हैं। कहीं पर कोई दिक्कत आएगी तो आप रहे साथ में और हर एक चीज को सोल्व कीजिएगा ताकि आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत ना आए। जैसे कि अगर हम बात करें, ओके, मैं एक क्वेश्चन दिमाग में सोच रहा हूं, मैं चाहता हूं वो आपको मैं करवाऊं। ओके, जैसे कि सपोज करो, मान लो अगर हमने लिया है 44.8 लीटर CO2 के मोल होंगे, बस एक बार सीख लो तुम, मोल होंगे 44 लीटर CO2 है एट एसटीपी, एट एसटीपी, तो CO2 के मोल होंगे। हाँ जी, इस वाली चीज को सोल्व करो, एटीएम बड़ा या बार? बेटा एटीएम बड़ा होता है, ठीक है। हाँ जी, बार तो एटीएम का 0.9 थोड़ा सा छोटा होता है, ठीक है। हाँ जी, अब जरा देखो ध्यान से यहां पर, सर आपको डाउट कैसे भेजे? अच्छा डाउट कैसे भेजे, तो डाउट भेजने के लिए बेटा मैं आपको ये बता देता हूं, आपको मैं दो प्लेटफॉर्म बता सकता हूं मेरे, जहां पर मैं आपको पर्सनली गाइड करता रहूंगा, ठीक है, DOUA, ठीक है, पर्सनली गाइड करता रहूंगा। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, और टेलीग्राम चैनल है बेटा मेरा एट द रेट कामेश जांगिड़, ये टेलीग्राम चैनल है, यहां पर जाकर के आप ज्वाइन हो सकते हैं। ओके, और इंस्टा तो आप अभी ये पढ़ लो ना, ठीक है, पढ़ाई कर रहे हैं अपन तो इसको अपन ज्यादा, इसलिए मैंने बच्चों के कहने पर ये बनाया, ओके, कि आप टेलीग्राम चैनल बना लो सर, तो आप यहां पे आकर के बात कर सकते हो और फिर यहीं पर आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हो, ठीक है। ओके, अब वापस से अपन यहां पर आते हैं, तो यार इतना लीटर आयतन दे रखा है तो CO2 के मुझे मोल ज्ञात करने हैं, तो भैया काम हो जाएगा।
क्या करना है तो भैया यहां पर क्या करना है, एसटीपी पर दिया गया आयतन 44.8 लीटर, ओके, बटे में 22.4, 22.4, ओहो ये तो दो बार कट गया सर, दो लीटर आ गया, दो मोल आ गया। ओके, दो मोल इस तरीके से तुम ज्ञात कर सकते थे। अब एक दो क्वेश्चन अपन और लगा लेते हैं ताकि आपकी बढ़िया प्रैक्टिस हो जाए, फिर अपन सांद्रता वाली चीजों को समझ सके। हाँ जी, तो सबसे पहले एक बेसिक सा प्रश्न ये रहा, सबसे पहले एक बेसिक सा प्रश्न ये रहा। हाँ जी बच्चों, सबकी प्रैक्टिस होए अच्छे से, ये वाला करो। ओके सर, म्यूट क्यों किए हुए हैं यार? देखो कुछ चीजें ऐसी होती है बेटा जिसको ना मतलब, मतलब उसमें मैं चाहता हूं मैं ही कमेंट करूं, बस मैं ही इंफॉर्मेशन भेजूं, इसलिए वो चैनल मैंने बनाया है। आप मुझे पर्सनली मैसेज भी कर सकते हो, नो डाउट, लेकिन ना अदरवाइज ना फिर ग्रुप ग्रुप नहीं रह पाता है, उसमें इधर उधर की बातें चलती रहती है, ठीक है, तो फिर वो चीजें कहीं ना कहीं पढ़ाई से हट करके दूर चली जाती है। ओके हाँ, इस क्वेश्चन को आप लगाओ। 4.25 ग्राम अमोनिया में परमाणुओं की संख्या कितनी है? अब आपको यह चीज समझनी होगी कि अमोनिया एक अणु है, समझ में आया? इसमें हमसे पूछ रहा है परमाणु की संख्या, हम भाव को जाते हैं, हमें पता नहीं होता है, पूछ क्या रहा है, हम आंसर क्या टिक करके आ जाते हैं। होती है बेटा ऐसी गलतियां होती है, मुझसे भी होती थी, मैं कंफ्यूज हो जाता था अणु और परमाणु में, और इस चक्कर में नंबर नहीं आते थे। लेकिन अब आप सही तरीके से पढ़ो, चीजों को समझो, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हाँ जी, अमोनिया एक अणु है और एक अणु में कितने परमाणु है? एक नाइट्रोजन और तीन हाइड्रोजन, टोटल चार परमाणु है। क्या ये बात क्लियर आ गई? एक अणु है जिसमें चार परमाणु है। तो आपको क्या दे रखा है? मुझे भाई साहब इतना भार दे रखा है, तो संख्या ज्ञात करने के लिए मोल से गुजरना पड़ेगा, संख्या ज्ञात करने के लिए मुझे मोल से गुजरना पड़ेगा, काम हो जाएगा बस। तो Solution मोल्स ऑफ अमोनिया ज्ञात कर लो। अमोनिया के मोल कैसे ज्ञात करें? ग्राम में भार, ग्राम में भार कितना? 4.25 ग्राम बटे अमोनिया का ग्राम परमाणु, ग्राम अणु भार कितना है। बेटा ये चल रहा है अपना विलयन वाला चैप्टर, जिसमें मैं एक लेक्चर थोड़ा बेसिक रखना चाहता था, इसलिए मैं मोल लेकर आया, फिर सांद्रताओं के बारे में बताऊंगा। हाँ जी, तो यहां पर ये होता है 17। ओके, जब आप इसको सोल्व करोगे तो कितना आएगा बेटा? इसको काट के देखो यार, इसको कट करके देखो कितना आएगा। ओके, अगर हम बात करें इसको सोल्व करें तो ये 0.5 नहीं, इसको सोल्व करते हैं, ठीक है, दशमलव डिवाइड में मैंने 100 लगा दिया, ठीक है, 17 दूनी 34 होते हैं, ठीक है, तो दो बार, ओके, 17 पंजे पिचासी, ओके, तो ये आ जाएगा 1/4 मोल। क्या मैं सही बोल रहा हूं? 1/4 मोल आपके क्या आ गई? अमोनिया। 1/4 मोल क्या आ गई मेरी? अमोनिया अणु आ गए।
मुझे संख्या ज्ञात करनी तो Na से गुणा कर देंगे। ओके, तो यहां पर इतने सारे एक बटा चार मोल अमोनिया अणु है, तो मोल को अगर मैं, मैं संख्या में बदलना चाहूं तो बेटा एक बटा चार गुणा Na कर दूं क्या, इतने सारे क्या आ जाएंगे अमोनिया अणु, क्या NH3 अणु आ जाएंगे। इतने सारे मोल अमोनिया है तो इतने अणु आ जाएंगे। लेकिन मुझे अणु नहीं पूछा गया है, मुझे परमाणु पूछा गया है, मुझे परमाणु पूछा गया है, मुझे क्या पूछा गया है, परमाणु पूछा गया है। देखो परमाणु की संख्या पूछी गई है ना, तो परमाणु की संख्या निकालनी है तो भैया सोल्व करना पड़ेगा और सोल्व करके इसका आंसर बताना पड़ेगा। एक बटा चार गुणा एन ए, इतने सारे तो अमोनिया अणु थे, और एक अणु में कितने परमाणु, एक अणु में गुरुजी चार परमाणु, एक अणु में कितने परमाणु, चार परमाणु, तो गुणा इतने सारे परमाणु आ जाएंगे। बोलो अब चार से चार छम छम, तो सिर्फ Na बचा, Na एटम्स, Na का मतलब आवोगाद्रो संख्या, और आवोगाद्रो संख्या यहां पर कौन सी है, छह गुणा दस की घात तेईस। तो जो बी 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 बोल रहे थे तो क्यों बोल रहे थे, समझ में आया? तो छोटी छोटी चीजों को आपको इग्नोर नहीं करना है, जल्दीबाजी शैतान का घर है, ठीक है। अच्छे से यहां पर आप इस क्वेश्चन को हल कर सकते थे, लेकिन हमने जल्दीबाजी दिखाई और आंसर गलत हो गया। Sir B B B B B B, बेटा एटीएम बड़ा होता है, ठीक है, ओके क्लियर हो गया? हाँ जी क्लियर हो गया। हर चीज को आपको समझना है, हर एक चीज को क्लियर करना है, अच्छे से समझ में आ गया? बोलो यार। सर मैंने डी दिया था, वेरी गुड पूर्वा, बहुत बढ़िया, ओके हाँ जी वेरी गुड सना राजपूत, समझ में आ गया कैसे करना था? तो ये करने का इसका तरीका था बेसिक सा, अच्छे से सारी चीजें क्लियर कर सकते थे। तो देखो ध्यान से, हम ना जल्दीबाजी में बी ए क्यों बता रहे थे, मेरे को ये समझ नहीं आया। छह कहां से लाए? अरे एनए का मान, एनए क्या होती है? आवोगाद्रो संख्या, और आवोगाद्रो संख्या के बारे में अब नालायक पूछ रहा छह कहां से लाए। आवोगाद्रो संख्या मैंने बताई तो थी यहाँ पे यार, कहाँ गई? एक मोल में इतने सारे होते हैं, इसको आप क्या लिख सकते हो, एनए को इतनी सारी संख्या लिखो या ये लिखो, लगभग में छह, ठीक है, ऑप्शन भी देख वैसा ही आया, तो कर सकते थे। अब ये वाला क्वेश्चन हमने कर लिया। अब ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, गलत कर दिया बेटा, इंसान गलतियों से सीखता है, ठीक है, लेकिन एक टाइम बाद आप गलतियां करना बंद कर दो, क्योंकि एग्जाम आ रहा है। एक हद तक गलतियां ठीक है, लेकिन हम एग्जाम में भी गलतियां करके आ रहे हैं, फिर तो कौन सीखेगा, कौन सिखाएगा? अपन ये थोड़ी बोलेंगे कि एनटीए वाले भैया गलती हो गई यार, अब गलती नहीं करूंगा। वो बोलेगा अगले साल फॉर्म भरना बेटा अब तो, ठीक है। तो ऐसी गलती नहीं करना, यहां गलतियां कर लो लेकिन वहां मत करना। अब ये वाला क्वेश्चन तुम्हें खुद करना है, अच्छे से घर पर करना है, ओके। एक ग्राम नाइट्रोजन है, एक ग्राम नाइट्रोजन, हमें सिर्फ ये बोला गया है एक ग्राम नाइट्रोजन, ओके। अब इसकी आगे की बात सुनो। अब सर मैं एक ग्राम एन लिखूं या एक ग्राम N2 लिखूं, मैं कंफ्यूज हो जाता हूं। एक ग्राम नाइट्रोजन दिया हुआ है या एक ग्राम N2 दे रहा है, मैं इस चीज में कंफ्यूज हो जाता हूं, क्योंकि सर N2 तो नाइट्रोजन तो गैस होती है और नाइट्रोजन तो N2 के रूप में पाई जाती है, तो मैं यहां एक ग्राम N लिखूं या एक ग्राम N2 लिखूं, ये मेरे लिए एक बड़ी खास चीज होती है, ओके। तो यहां पर आप मुझे बताओ क्या हमें लिखना चाहिए, बोलो। ये भी एक बहुत सारे बच्चों का डाउट रहता है, छोटी छोटी चीजें ये, ओके। तो बच्चों आगे देखो, N2 के एक ग्राम में उपस्थित अणुओं की संख्या पूछ रही है, मतलब ये अणु है, ठीक है। तो यहां पर हमें क्या लिखना होगा, यहां पर हमें लिखना होगा एक ग्राम N2। समझ में आ गया? N2 कैसे लिखेंगे, वहां पे देखो अणुओं की संख्या है, और फिर अणु में तो हम परमाणु निकाल ही सकते हैं ना, लेकिन परमाणु में अणु कैसे लिखा लेंगे, तुम थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ। समझ में आया? तो हमें N2 लिखना है ना कि N। समझ में आ गया? तो ये एक ग्राम N2 दे रखा है। अब एक ग्राम N2 दे रखा है तो मैं पहले इसके क्या निकाल लूंगा, मोल्स ऑफ N2 निकाल लूंगा। मोल कैसे निकालूंगा, ग्राम में भार बटे अणु भार। N2 एक अणु है और N2 का अणु भार कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, एक बटे अट्ठाईस आ गया। इतने मोल मेरे पास क्या आ गई, N2 gas आ गई। अब N2 के मोल पता चल गए तो अणु निकालने, N2 एक अणु ही तो है, अणुओं की संख्या ज्ञात करनी, एक बटा अट्ठाईस को किससे गुणा कर दूं, Na से गुणा कर दूं, इतने सारे क्या आ गए, N2 अणु आ गए। बोलो जी बोलो। परमाणु निकालने, एक अणु में कितने परमाणु, एक अणु में गुरुजी दो परमाणु, N2 एक अणु है, इसमें दो नाइट्रोजन के परमाणु हैं। अगर मुझे परमाणु निकालने हैं तो एक बटे अट्ठाईस इंटू एन ए, इसको किससे गुणा करना पड़ेगा, एक अणु में कितने परमाणु, दो से, तो गुणा दो करो ताकि आप परमाणु ज्ञात कर सको। बोलो बच्चों, तो ये आ जाएगा एक एन ए बाई फोर्टीन, इतने सारे एटम आ जाएंगे।
समझ गए? अरे चीजें समझ पा रहे हो आप, छोटी मगर काम की बातें। हम यहां पर नाइट्रोजन लिखे, नाइट्रोजन एन भी होता है, अब N2 लिखूं कि एन लिखूं, N2 लिखूं कि एन लिखूं, बेटा पूरा पढ़, वो अणु के बारे में बोल रहा है, तो यहां पर आप चीजों को समझ सकते हो। ये छोटी छोटी चीजें अगर समझ में आ रहा है तो बेटा लाइक कर दो यार। समझ में आ रहा है चैनल आपको हर एक चीज समझ में आ पा रही है, फील आ पा रहा है, मेरी बात आपके दिमाग तक पहुंच पा रही है, दिल तक लग पा रही है, तो लाइक कर दो यार, ठीक है। ये चीजें क्लियर हो गई, ये छोटी काम की बातें हैं। अब अगली चीजें, अब इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। SO2 का आणविक भार दे रखा है, SO2 का आणविक भार हमसे क्या पूछा है, SO2 का आणविक भार। अब सर आणविक भार की इकाई तो ग्राम भी होती है और AMU यहां पे ये क्या दे रखा है, क्या माजरा है ये आणविक भार, आणविक भार इसका संधि विच्छेद करो, अणु का भार, SO2 अणु का भार, SO2 अणु का भार, अणु का भार बोले तो ये एक अणु का भार होता है, एक अणु का भार। ओके, तो जब हम एक अणु का भार निकालते हैं ना, जब मैं एक अणु या एक परमाणु का भार निकालता हूं बेटा, तो वहां पर मैं इकाई लगाता हूं AMU। इसकी इकाई होती है AMU या डॉल्टन या फिर यूनिफाइड, ये इसकी इकाई होती है। और अगर मैं यहां पर क्या करूं, SO2 का मोलर द्रव्यमान निकालूं, मोलर द्रव्यमान निकालूं, मतलब एक मोल SO2 का भार, या फिर उसको बोलते हैं बेटा ग्राम अणुभार, तो फिर यहां पर इकाई क्या लगती है, ग्राम लगती है। समझ में आया? ओके, हाँ जी। अब जरा देखो ध्यान से, SO2 sulphur और दो ऑक्सीजन, सल्फर का जो भार होता है बेटा वो होता है 32। ओके, दो ऑक्सीजन है, एक ऑक्सीजन का होता है 16, तो इनका सम आ जाएगा 64। अब 64 AMU बोलूं या 64 ग्राम बोलूं, कब क्या बोलना है, तो मेरे से बोला गया है SO2 का आणविक भार, आणविक भार मतलब एक अणु का भार, तो यहां पर आ जाएगा 64 AMU। और अगर मेरे से ये बोलता कि SO2 का मोलर द्रव्यमान बताओ या इसका ग्राम अणुभार बताओ, हम क्या करते हैं मोल वाले सूत्र में ये रखते हैं ग्राम अणुभार, तो यहां आ जाएगा 64 ग्राम। तो दोनों में डिफरेंस समझ पा रहे हो आप, दोनों भार की इकाइयां ही हैं। और एक खास बात मैं आपको और बता दूं, क्या आप ये जानते हैं एक AMU, कितने ग्राम के बराबर होता है ये पता है? एक एमयू कितने ग्राम के बराबर होता है? 1.67 गुणा 10 की घात माइनस चौबीस ग्राम। ये ग्राम और एएमयू में संबंध है, ये भी भार की इकाई है, ये भी भार की इकाई है। सर हमें एएमयू ही नहीं पता, हमें एएमयू क्या होता है। तो बेटा देख ध्यान से, एएमयू परमाणु भार इकाई, परमाणु भार इकाई इसको बोलते हैं, या परमाणु द्रव्यमान इकाई बोलते हैं इसको हिंदी में, इकाई। समझ में आई छोटी छोटी चीजें? ये छोटी छोटी चीजें ना आपको कॉन्फिडेंस देगी कि यार हाँ मुझे आ रहा है, हाँ मैं चीजें समझ पा रहा हूं, ये चीजें मेरे लिए अब सरल होती जा रही। दिमाग में जो कचरा था ना वो चाइनीज मंजा जब उलझ जाता है ना वैसे हालत नहीं होएगी। ओके, तो आप सही तरीके से क्लियर कर लोगे चीजों को। ओके, तो इसका आंसर आ जाएगा 64 AMU बिना कोई कंफ्यूज हुए, वरना हम कंफ्यूज होएंगे सर 64 ग्राम या ये 32, कोई 32 ही बोल सकता है, होने में तो कुछ भी हो सकता है। ओके, हो गया। अब अगला क्वेश्चन, हाँ जी, अब ये वाला क्वेश्चन ना आपके लिए मैं होमवर्क दे देता हूं, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, ट्राई करोगे, क्योंकि हम पढ़ने हैं ना सांद्रता वाला चीज आया था। हाँ जी, ये वाला क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में आप ये देखो कि मुझे 4.4 ग्राम कोई अज्ञात गैस दे रखी है जिसका एसटीपी पर आयतन इतना है, तो वो गैस कौन सी है। अब इसमें कैसे सोचें, हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है सर, एक हद के बाद ना हमारा दिमाग काम नहीं करता है, हमें ना मतलब बादाम खाली खा, बादाम खानी चाहिए भिगो कर वो भी। ओके, तो यहां पर इस क्वेश्चन को कैसे करें, तो यार सबसे पहले तुम्हें ग्राम में भार दे रखा है, तो ग्राम में भार तुम किसी भी गैस के लिए मोल निकालो, चाहे ग्राम में भार बटे अणुभार देके निकालो या एसटीपी पर आयतन बटा 22.4 से निकालो, मोल तो बराबर ही आएंगे ना। मतलब यहां से मोल निकालो या यहां से मोल निकालो, बात बराबर है। तो मोल ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, ग्राम में भार बटे अणुभार। गैस पता ही नहीं तो यहां पर उसका मोलिकुलर वेट वैसा का वैसा ही रहने दो, पता नहीं है। यहां से जब मोल निकालते और यहां एसटीपी पर आयतन देकर के जब मोल निकालते, बात तो एक ही थी। एसटीपी पर आयतन कितना दे रखा है, 2.24 लीटर, लीटर में दे रखा है ना, बटे 22.4 होता है। बस ये संबंध बन गया। इससे मुझे मोल अणुभार पता चल गया, अणुभार पता चल गया, देख लूंगा वो गैस कौन सी है जिसका अणुभार यहां से बराबर आ रहा है, उसके बराबर आ जाएगी चीजें। तो थोड़ा दिमाग लगाओगे तो आप आराम से कर लोगे, बाकी आपके लिए होमवर्क है। अगला, हाँ जी, अब हम बात कर रहे थे सांद्रताओं की इकाइयों के बारे में, ठीक है। सांद्रताओं की इकाइयों के बारे में ये छोटी छोटी चीजें बेटा अगर आप समझते जाओगे ना तो आपके बहुत फायदा होगा।
अब मुझे बताओ आज का लेक्चर कितने बच्चों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद रहा? एक बार कमेंट में दिल बना दो यार, ताकि अच्छा लगे कि हाँ यार हम एक सही काम कर रहे हैं बच्चों के लिए, ताकि वो इस चीज, इस लेक्चर के जरिए ना अपनी बहुत सारी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को दूर कर सके। ओके, हाँ जी, फायदा मिल रहा है बेटा इस लेक्चर से आपको? हाँ या ना? आपको इस लेक्चर से फायदा मिल रहा है तो हम इस चीज को चलाते रहेंगे बढ़िया से कि हाँ यार इन बच्चों के लिए बढ़िया से हम कर पा रहे हैं, हर एक चीज को क्लियर कर पा रहे हैं। सर जी प्लीज बता दीजिए ना डाउटनट के मैनेजर कौन है? बेटा अपने तो सीईओ साहब है अपने, ठीक है, आदित्य शंकर सर, वही है जो यहाँ पर आपको पूरा डाउटनट हैंडल करते हैं। हाँ, अब आती है सांद्रताओं के बारे में। तो यार अगर हम बात करें सांद्रता शब्द है क्या सबसे पहले तो, हाँ जी, कोई महानुभाव बताएगा मेरे को सांद्रता के बारे में? सांद्रताओं के बारे में बताओ यार, सांद्रता शब्द क्या है, क्या बोलता है, क्या बताता है, इसके बारे में बताओ यार। हाँ जी, आग लगा दी बच्चों ने तो यार। सांद्रताओं के बारे में बताओ यार, सांद्रताओं के बारे में क्या जानते हो आप, सांद्रता के बारे में क्या जानते हो? इंग्लिश में इसको बोलते हैं कंसंट्रेशन। हाँ जी बताओ, बताओ जी, बताओ अच्छे से। Amount of substance, okay, amount of substance, okay, किसमें, किसी विलयन में विलेय की मात्रा, ओके वेरी गुड, हाँ जी ओके। तो यार सांद्रता क्या है कि एक निश्चित ताप पर, ठीक है, एक निश्चित ताप पर किसी विलायक के अंदर विलेय की जो मात्रा है बेटा वही उसकी सांद्रता कहलाती है। ओके, जैसे कि मान लो मैंने क्या लिया, ये एक पात्र लिया, इस पात्र में मैंने क्या भर दिया, जल भर दिया। पीला पात्र पीला ही जल। सर ये जल कहां मिलता है मुझे ही बताओ। ओके, तो ये मैंने एक पात्र लिया, पात्र में पानी भरा हुआ है। अब मैंने इसमें क्या मिला दी, एक चम्मच शक्कर मिला दी। ओके, एक चम्मच शक्कर मिला दी मैंने इसमें, चीनी मिला दी, चीनी कम है। ओके, ये पानी है, आज ब्लू है पानी पानी, जय भवानी जय भवानी। पीछे बैक बेंच पे बैठ करके हम क्लास में यही नारा लगाते थे, ठीक है। जब मैं हम हम मैं तो आईआईटी की तैयारी कर रहा था उस टाइम पर, तो हम लास्ट बेंच पे बैठ के यही नारा लगाते थे, तो अच्छा लगता था, अलग ही माहौल लगता था, ठीक है। आज ब्लू है पानी पानी, जय भवानी जय भवानी, ठीक है। तो हमने इसमें क्या मिलाई, चीनी मिलाई। अब जैसे ही चीनी मिलाएंगे तो ये सारा प्रोग्राम हो रहा है एक निश्चित ताप पर, निश्चित ताप पर। ओके, तो यार हाँ शरबत बनाओ, जो भी बनाओ, तुम्हारी मर्जी पड़े जो बनाओ। तो यार यहां पर सांद्रता है क्या कि पहली बात तो विलयन बनता कैसे है, ये तुम्हें जानना होगा ना कि Solution बना रहे हैं। Solution मतलब हम क्या करेंगे कि यार पानी के अंदर हमने क्या मिलाई, चीनी मिलाई, तो उनका जो मिश्रण है, ठीक है, उनका समांगी मिश्रण वही कहलाता है हमारा विलयन। और विलयन में एक चीज होती है विलायक और एक होती है विलेय। I hope आप ये चीज जानते होंगे, नहीं जानते तो मैंने आपको बता दिया। विलेय प्लस विलायक, विलयन को इंग्लिश में बोलते हैं Solution, ओके, विलायक को बोलते हैं सॉल्वेंट, ओके, और ये हो जाता है आपका सॉल्यूट। तो इनके अंदर विलायक के अंदर जैसे विलेय मिलाते हैं विलयन बनता है। अब इस विलयन के अंदर, ठीक है, विलायक की, सॉरी, विलायक में उपस्थित निश्चित ताप पर, निश्चित ताप पर विलायक या विलयन में उपस्थित, विलयन में उपस्थित, अब तो विलयन बन गया ना, विलयन में उपस्थित विलेय की, की मात्रा ही सांद्रता कहलाती है। ओके, अब यहां पर ये जो विलायक है और विलय, विलेय है, ये कहीं ना कहीं विलयन बना रहे हैं। अब यार ये विलेय की कितनी मात्रा उपस्थित है अर्थात कितनी सांद्रता है, इसको प्रदर्शित करने की अलग-अलग इकाइयां हैं हमारे पास, जिसके जरिए हम इसको प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि कौन-कौन सी इकाइयां हैं गुरुजी, अरे हाँ जी, जैसे कि कौन-कौन सी इकाइयां हैं, तो वो इकाइयां क्या-क्या है किसी को पता है? सांद्रता की इकाइयां, सांद्रता की इकाइयां, ये चीजें आपको यहां पर देखनी है, बढ़िया से अच्छे से क्लियर करनी है। क्या क्या इकाइयां, जैसे कि सबसे पहले आप इसके अंदर पढ़ते हो नॉर्मलता। नॉर्मलता कम इस्तेमाल होती है, मोलरता हमारे लिए ज्यादा इस्तेमाल होती है, तो पहली आती है, लेकिन मैं लिखवा देता हूं नॉर्मलता, इंग्लिश में बोलते हैं इसको नॉर्मेलिटी, ओके, हाँ जी। दूसरी आती है बेटा तुम्हारे लिए मोलरता। कौन सी आती है? मोलरता, इंग्लिश में इसको बोलते हैं मोलैरिटी, ओके। इसको कैपिटल एन से व्यक्त करते हैं, इसको कैपिटल एम से व्यक्त करते हैं। अगले लेक्चर में इसको बारे में और बढ़िया से विस्तार से बताऊंगा मैं, ओके। अगला आता है तुम्हारे पास मोललता। हाँ, एक पूछ रहा था ना सर मोललता और मोलरता में क्या फर्क है। मोललता, तो देख इसमें र आता है, इसमें ल आता है, ओके। इसको बोलते हैं मोलेलिटी, इंग्लिश में मोलेलिटी, स्मॉल एम से इसको डिनोट करते हैं। एक फॉर्मलता होती है जिसको फॉर्मेलिटी के लिए ज्यादा कुछ काम नहीं आती हो अपने, ठीक है, ओके। फॉर्मलता भी होती है लेकिन इतना काम नहीं आती, फॉर्मलता भी लिख लो, चलो खुश, फॉर्मेलिटी, ओके। इसके अलावा तुम्हारे पास काम आएंगे बेटा विलयन की सामर्थ्य, विलयन की सामर्थ्य, स्ट्रेंथ ऑफ Solution, विलयन की सामर्थ्य, ये ग्राम पर एमएल में, ओके, विलयन की सामर्थ्य, या फिर प्रतिशतता के पदों में, जैसे कि भार बटे भार, विलेय का भार बटे विलायक का भार, उनकी प्रतिशतता, ये तुम्हारे काम आती है। अगला, भार बटे आयतन प्रतिशतता कि 100 एमएल में कितना ग्राम विलेय उपस्थित है ये, या फिर वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, इंग्लिश में लिख दिया मैंने, ठीक है, 100 एमएल में कितना एमएल विलेय उपस्थित है ये, और मोल अंश, मोल अंश बोलो या मोल भिन्न बोलो, ये चीजें, ये चीजें तुम्हें इसमें देखने को मिलेगी। हाँ, मोल भिन्न बोलो, मोल फ्रैक्शन बोलो, मोल प्रभाज बोलो, सब एक ही बात है। ओके, तो थोड़ा सा बेटा आप इनको पढ़कर आए, अच्छे सारी चीजें क्लियर होएगी, बढ़िया से आपको सारी चीजें समझ में आएगी। तो I hope आज का लेक्चर आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहा होगा, जिसमें मैंने आपको थोड़ा बेसिक से स्टार्ट किया, और बेसिक भी इतना कि हाँ मोल आप अगर समझ गए तो इस चैप्टर में आपको आना आसान लगेगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। लेकिन बहुत सारे बच्चों के साथ भी अभी बहुत सारी छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स आती होगी, सर जैसे मुझे अणुभार निकालना नहीं आता, मुझे परमाणु भार याद नहीं है, तो उनको बढ़िया से आप याद करो, अच्छे से सीखो, सारी चीजों को क्लियर करो, इलेवेंथ के नोट्स खंगालो, सब चीजें होएगी। और अगर आपको चाहिए कि हमें तो बढ़िया से आपसे ही पढ़ना है, बढ़िया सारी चीजें क्लियर करनी है, अच्छे सारी चीजें क्लियर करनी है, तो उसके लिए आप आरंभ बैच ज्वाइन कर सकते हो बेटा, जो कि Doubtnut पर स्टार्ट हो चुका है, जिसमें बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी इनरोल हो चुके हैं। आप भी इसको आओ बढ़िया से ज्वाइन कर सकते हो। क्लियर है? टीचर्स लाइव क्लासेस इसमें सारी की सारी, इसमें आपका ए स्टार बैच है जिसमें और जो भी टेस्ट होंगे जो बढ़िया करेगा उसको फिर हम छाटेंगे उसका बढ़िया से और अच्छे से उसको, उसको नरिश करेंगे बढ़िया से, ताकि वो एग्जाम के लिए बढ़िया से प्रिपेयर हो जाए। बैकलॉग सीरीज, सर अगर मैं अभी ज्वाइन करूंगा तो मेरा तो बैकलॉग हो जाएगा ना, तो टेंशन मत ले, तेरे लिए ही है, ये आपके लिए ही है बैकलॉग सीरीज। कोई बच्चा लेट ज्वाइन करता है तो लेट ज्वाइन करता है तो मंथ के 25 से 30 तारीख के बीच में बैकलॉग सीरीज भी चलाएंगे ताकि उनको अच्छे से रिवाइज करवा सके, सारी चीजें बता सके। ओके, परफॉर्मेंस चेक वाला फीचर भी इसमें हमने ऐड करवाया इस बार कि अगर कोई बच्चा बढ़िया नहीं कर रहा है तो क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है। अभी जब टेस्ट होएंगे ना तुम्हारे तो फिर हम बैठेंगे कि किसके बढ़िया नंबर आए, किसके खराब नंबर आए, उन पर डिटेल में चर्चा करेंगे।
ओके, फीचर्स हर एक बैच की तरह बेटा इसमें सारी चीजें आपको मिलेगी बढ़िया से बढ़िया। ओके, टीचर्स कौन कौन है भैया? ये टीचर्स है जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। ओके, और आपने ऑलरेडी इनके बारे में पता भी किया होगा, आपने देखा भी होगा, लेकिन एक बार मैं और बता दूं, कोई आज की क्लास देखने आया हो तो अब लग रहा होगा कि हमें खरीद लेनी चाहिए, डेमो भी दे दिया भाई मैंने अब आज तो। ओके, तो ये इसमें आपको बायोलॉजी पढ़ाएंगे पार्थ सर और योगेश सर, और केमिस्ट्री में मैं रहूंगा और साथ में रहेंगे विक्रम सर, और फिजिक्स में अगर हम बात करें शुभम पालीवाल सर और विपिन सर। तो I hope आज का ये लेक्चर आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहा होगा हर एक तरीके से। तो इसी के साथ आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, जय हिंद।